Hello students, welcome back to my channel, your channel Puneet Sir Ki Pathshala. जी हां, मैं आपका प्यारा पुनीत सर आज आपके सामने लेके आ गया है एक और नया लेक्चर जो कि होगा arithmetic progression class 10th mathematics का, और यह होगा लेक्चर नंबर 5। जी हां, तो आप देख रहे हैं आज हम दो क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं जो कि होंगे exercise 5.2 के क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5। इसके पहले वाले लेक्चर में इस पर्टिकुलर सीरीज के हम लोगों ने डिस्कस कर लिए थे क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3, उससे पहले एक्सरसाइज कर चुके थे। तो बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, माय डियर स्टूडेंट्स, आज बिल्कुल दिल थाम के बैठो और ये वाले क्वेश्चंस जो कि होंगे Arithmetic Progression के nth टर्म से रिलेटेड, वो आपको हर एक चीज समझ में आ जाएगी अगर आपने पहले दिन ये वाला लेक्चर खोला है, यानी Arithmetic Progression शुरू कर रहे हैं और आपने ये वाला लेक्चर खोला है तो भी घबराने वाली बात नहीं है, आपको आज हर एक चीज समझ में आएगी। चलिए, तो देखो, इसके पहले अगर मैं लेक्चर शुरू करूं तो मैं आपको कुछ एपी के बारे में यानी Arithmetic Progression के बारे में कुछ बेसिक जानकारी देना चाहता हूं। Arithmetic Progression का होता मतलब यह है कि ये सीरीज है किसी नंबर की जो कि आगे बढ़ती है किसी एक पर्टिकुलर नंबर से। मतलब जैसे अगर मैं लिख देता हूं 1, 2, 3 और 4, और ये सीरीज आगे बढ़ती जा रही है, कोई एंड होगा या नहीं होगा, अगर ऐसे डैश डैश लगाए तो वो इनफाइनाइट नंबर तक जा रही है, हम किसी पर्टिकुलर नंबर की बात कर सकते हैं। तो ये हो गया इसकी फर्स्ट टर्म जिसको हम बोलते हैं ए वन, ये हो गई सेकंड टर्म जिसको हम बोलते हैं ए टू, ये हो गई इसकी थर्ड टर्म जिसको हम बोलते हैं ए थ्री, ये हो गई इसकी फोर्थ टर्म जो होगी ए फाइव, सॉरी ए फोर। तो अगर देखा जाए तो ये एपी कब कहलाएगी? ये एपी तब कहलाएगी जब दो कंसेक्यूटिव नंबर्स का जो डिफरेंस होगा वो कैसा रहेगा, सेम सबका। जैसे टू माइनस वन कितना आ गया वन, थ्री माइनस टू कितना आ गया वन, फोर माइनस थ्री कितना आ गया वन, ऐसे आगे चलेगी तो फाइव माइनस फोर कितना आ गया वन। अगर इन सभी का यानी ए टू माइनस ए वन या ए थ्री माइनस ए टू या ए फोर माइनस ए थ्री अगर सबका सेम आता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस। क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस। और अगर कोई सीरीज नंबर या कोई ऐसी सीरीज जिसमें नंबर्स हों और उनका कॉमन डिफरेंस सेम ना हो तो उसको हम Arithmetic Progression नहीं कहेंगे। लेकिन अगर उनका कॉमन डिफरेंस यानी सेकंड टर्म और फर्स्ट टर्म का डिफरेंस, थर्ड टर्म और सेकंड टर्म का डिफरेंस अगर सेम आता है, सबका एक जैसा आता है, तो उसको हम क्या कहेंगे, एपी। अब ऐसे हमने कहा था कि भाई अगर मान लो पहला नंबर अगर ए ही है तो इन दोनों कॉमन डिफरेंस क्या हो गया, डी। तो अगला नंबर कब आएगा, जब मैं डी प्लस करूंगा तो इसमें कर दिया मैंने ए प्लस डी। अगला नंबर कब आएगा, जब मैंने इसमें एक और डी प्लस कर दिया यानी A plus D plus D, A plus D कितना हो गया टू डी, तो हो गया ए प्लस टू डी। ऐसे ही आएगा अगला number A plus three D, yes और नो। ऐसे एन नंबर ऑफ टर्म्स आ जाएंगी इसमें, first term, second term, third term, fourth term.
फर्स्ट टर्म क्या हो गई? ए। सेकंड टर्म क्या हो गई? ए टू जो कि है A plus D. Third term क्या हो गई? ए थ्री जो कि है ए प्लस टू डी। तो आप देखेंगे फर्स्ट टर्म कॉमन है, कॉमन डिफरेंस जो है वो सब में कॉमन है। तो इसका मतलब यह हुआ कि अगर मेरा यहां टू है तो यहां डी के साथ किससे मल्टीप्लाई किया हुआ है? वन से। ये मैं इंट्रोडक्शन लेक्चर में बता भी चुका हूं। फिर इसके साथ अगर ये थ्री है तो यहां क्या लिखा हुआ है? टू, जो कि होगा एक माइनस। यहां अगर थ्री है तो ये कौन सी टर्म है? फोर्थ टर्म। मैंने कहा अगर फिफ्थ टर्म बतानी है तो क्या करेंगे सर? कुछ मत करो, ए प्लस इसको एक माइनस करो, कितना आएगा? फोर। अगर मुझे ए हंड्रेड टर्म बतानी है तो क्या होगा sir? A plus hundred minus one तो कितना हो गया? नाइनटी नाइन, ये हो गया इंटू डी, तो ये हो गई हंड्रेड टर्म किसी एपी की। अगर मैंने बोला एनथ टर्म बतानी है तो क्या करो सर? जो लिखा हुआ एन उसमें ए प्लस करके एक माइनस करो और डी से मल्टीप्लाई कर दो। ये फॉर्मूला बनता है एनथ टर्म का फॉर्मूला किसी भी Arithmetic Progression का। किसका फॉर्मूला बनता है? एनथ टर्म का फॉर्मूला बनता है। बहुत बढ़िया, शानदार। इसका मतलब अगर मुझे किसी एनथ टर्म को निकालना है किसी एपी की, तो हम क्या करेंगे? उसमें ए को ए प्लस करेंगे और एन जितना भी निकालना है उसमें वन माइनस करके उसको कॉमन डिफरेंस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्या आपको समझ में आया ये फॉर्मूला? बिल्कुल। अभी इसके बाद एक सम का फॉर्मूला भी है जो कि होता है S is equal to N upon two into two A plus N minus one into D. ठीक है, ये भी होता है एक फॉर्मूला। ठीक है, तो ये सम का फॉर्मूला जब हम डिस्कस करेंगे सम वाली एक्सरसाइज को तब हम ये समझा देंगे। अभी आपको ए एनथ टर्म का फॉर्मूला समझना है। ए एन मतलब होता है ये उस टर्म की बात कर रहा है, जैसे मैंने कहा fiftieth term of AP is hundred, मतलब किसी एपी की पचासवीं टर्म जो है वो हंड्रेड है, तो ये जो है वो है ए फिफ्टी, और ए फिफ्टी की वैल्यू किसकी, किसके बराबर है? हंड्रेड के बराबर। मैंने कहा एन की वैल्यू कितनी है, अभी दिख रहा है आपको एन की वैल्यू कितनी है? पचास। अब उसमें डी की वैल्यू दी हो या ए की वैल्यू दी हो और कुछ एक पूछा हो तो आप इजीली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं with the help of this formula, nth term का फॉर्मूला। अगला क्वेश्चन जो है वो इसी फॉर्मूले के ऊपर बेस्ड है। आप देखेंगे क्वेश्चन है विच टर्म ऑफ एपी। अब वो बोल रहा है कि ये एपी है, है ना, ये तो एपी है और ये सेवेंटीएथ टर्म जो वो मांग रहा है वो बोल रहा है कि इस एपी की ऐसी कौन सी टर्म है, यानी कितने नंबर की टर्म है जो 78 है। मतलब एपी में जाओ और काउंट करो, पहली टर्म, दूसरी टर्म, तीसरी टर्म, फोर, चौथी टर्म, पांचवी टर्म, तो ऐसी कौन सी टर्म निकलेगी जो क्या निकलेगी इस एपी की 78। तो सबसे पहले चेक करना का धर्म यह बनता है आपका कि भाई आप सबसे पहले इन दोनों को चेक कर लो कि क्या ये कॉमन डिफरेंस बराबर है। तो 8 माइनस थ्री हो गया 5, 13 माइनस एट हो गया 5 और 18 माइनस थर्टीन कितना हो गया 5, यानी कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है, यानी ये पर्टिकुलर जो सीरीज ऑफ नंबर है वो एपी में है, 100% है। इतनी पिक्चर क्लियर है, बहुत बढ़िया।
अब हमारे पास फॉर्मूला बनता है A nth is equal to A plus N minus one into D. हमें एक्चुअली में निकालना क्या है, आप बताओ क्या निकालना है। हमें विच टर्म पूछ रहा है, मतलब कौन सी टर्म है। हमें ए एन तो दिया हुआ है, लेकिन एन पूछ रहा है कि ए एन कौन सी दी है, ये 78। तो ए एन कितना दिया हुआ है सर, ए एन दिया हुआ है 78। बहुत बढ़िया बेटा, ए कितना दिया हुआ है सोचो सर, ए दिया हुआ है 3, कॉमन डिफरेंस कितना दिया हुआ है सर, कॉमन डिफरेंस दिया हुआ है 5। तो अगर आपको कोई भी 1 2 3 चीज पता है तो चौथी टर्म आसानी से निकाली जा सकती है with the help of this formula. बढ़िया, पुट करो, ए एन की वैल्यू कितनी है 78 इज इक्वल टू ए कितना है सर 3 है, प्लस एन पूछा है, और बहुत बढ़िया डी की वैल्यू हो गई 5। बहुत बढ़िया, इसको इधर लेके जाओ, माइनस करो, 78 में से 3 माइनस होगा, 5 मल्टीप्लाई होगा किससे, एन माइनस वन से। अब कुछ बच्चे इसको 5 से मल्टीप्लाई करते हैं, ब्रैकेट ओपन करके फिर 5 को उधर लेके जाते हैं, फिर 5 से डिवाइड करते हैं। बेहतरीन काम है, इन दोनों को मल्टीप्लाई रहने दो और इन दोनों को पहले माइनस कर दो, तो हो जाएगा 78 माइनस 3 हो जाएगा 75 बराबर 5 multiplied by N minus one, 5 नीचे डिवाइड में, क्यों, क्योंकि इसका पूरा मल्टीप्लीकेशन है, तो हो जाएगा 75 divided by 5 is equal to N minus one. Five one जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, यानी एन माइनस वन की वैल्यू आ गई 15, यानी 100% एन की वैल्यू आ जाएगी 15 प्लस 1 जो कि हो जाएगी 16। समझ में आया कि नहीं आया? यानी इस एपी को आगे बढ़ाओ सिक्सटींथ टर्म तक, कहां तक बढ़ाओ, सिक्सटींथ टर्म तक बढ़ाओ, आपको क्या मिलेगा 78। अब मैं पूछ रहा हूं टेंथ टर्म बता दो इस एपी की टेंथ टर्म। अरे सर टेंथ मतलब एन की वैल्यू कितनी दे रखी है आपने, 10। आपने ए एन पूछा हुआ क्योंकि आपको टेंथ टर्म चाहिए, आपने ए दिया हुआ जो कि है 3, आपने डी दिया हुआ जो कि है 5। अब आप इसी फॉर्मूले को वापस से लगा लो। अब आपको ए एन निकालना है, ए एन मतलब ए टेन निकालना है, क्या निकालना है, ए एन मतलब एन की वैल्यू कितनी है 10, तो ए एन कितना हो जाएगा ए टेन, ए टेन की वैल्यू कितनी हो जाएगी जरा बताओ, 3 प्लस टेन माइनस वन नाइन इंटू D की वैल्यू कितनी हो गई 5, यानी ए टेन की वैल्यू हो जाएगी 3 प्लस नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव और नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव प्लस थ्री कितना हो गया 48, और this is your answer. It means इस पूरी एपी की टेंथ टर्म जो है वो 48 है। क्वेश्चन किस तरह से भी घुमा के आपको दे दे, मैंने इसके पहले एग्जांपल भी आपको सॉल्व करवाए हैं, इसके जस्ट पार्ट नंबर 4 में या पार्ट नंबर 3 में। आप प्लीज इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को चेकआउट करके आओ, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं आपको, ठीक है। चलिए तो अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, जो कि इस लेक्चर का आखिरी क्वेश्चन होगा। मैं लेक्चर छोटा बना रहा हूं, जल्दी जल्दी कंप्लीट करवाना है, आप लोग भी आसानी से फटाफट इसको कंप्लीट करते जाएं और फिर वन शॉट वीडियोस लेके आएंगे हम हर लेक्चर के।
और रिलेटेड टू न्यू बुक, ये जो चलेगा, अब जो नई सीरीज में बना रहा हूं वो न्यू NCERT की किताबें जो 2023 और 2024 में छपी हुई हैं उनके हिसाब से बना रहा हूं, क्योंकि कुछ डिलीटेड पोर्शन जो परमानेंटली हटा दिया गया है NCERT से। समझ में आ गया? चलिए देखते हैं। अगला क्वेश्चन है find the number of terms. अब इसमें पूरी नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है आपको लास्ट टर्म तक दे रखी है, ये आपसे पूछा है तो ए एनथ टर्म आपको दे रखी है 205, आखिरी टर्म है। आपसे पूछा है इनके बीच में कितनी टर्म्स आएंगी, तो ए कितना दिया हुआ है आपको 7, और कॉमन डिफरेंस आप अभी निकाल सकते हो इन दोनों को माइनस करके और इन दोनों को भी माइनस करके चेक कर लो। 13 माइनस सेवन सिक्स और 19 माइनस थर्टीन सिक्स, यानी कॉमन डिफरेंस आ गया 6। आपसे पूछा है एन कितना होगा, सर अभी निकाल देते हैं। A N is equal to A plus N minus one into D. आपको ए एन कितना दिया हुआ है 205 इज इक्वल टू ए कितना दिया हुआ है मेरे प्यारे बच्चों, ए दिया हुआ 7 प्लस एन निकालना है माइनस वन इंटू डी की वैल्यू कितनी दे रखी है 6। क्लियर है बोलो पिक्चर? बहुत बढ़िया। 7 को पहले इधर लेके जाओ, माइनस कर दो, तो 205 माइनस सात इज इक्वल टू छह गुना एन माइनस वन, ठीक है। इन दोनों को माइनस करेंगे तो पहले 5 माइनस करो तो आएगा 200, फिर 2 माइनस करो तो आएगा 198, तो आएगा 198 is equal to 6 times of N minus one. तो एन माइनस वन कितना आ जाएगा ninety eight upon, sorry one ninety eight upon six, ठीक है। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन, तो आंसर आएगा N minus one is equal to thirty three. और आखिरी जो आंसर है वो है थर्टी थ्री प्लस वन, क्योंकि माइनस वन इधर जाएगा तो प्लस वन, यानी n is equal to thirty four, and this is your answer. यानी इस पूरी एपी में कितनी नंबर ऑफ टर्म्स हैं सर, इस पूरी एपी में नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो कितनी है 34। आप चाहें तो इससे खुद को पॉज करके, इस लेक्चर को पॉज करके भी पूरा लेक्चर फिर से आप, मतलब क्वेश्चन को पॉज करके आप इस क्वेश्चन को पहले अटेम्प्ट करें, पहले अटेम्प्ट करें, उसके बाद क्वेश्चन को देखें कि आप सही हैं या नहीं। सही है तो वेरी गुड, और नहीं तो ठीक करना हमारा फर्ज है। चलिए अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, वैसे वैसे ही है कुछ। अब यहां पर एक चीज है, मैंने अभी आपको इसके पहले बताया कि आपका कॉमन डिफरेंस डी जो है वो प्लस होता है, ठीक है। अब किसी ने बोल दिया सर अगर मेरी एपी उल्टी चल रही हो, जैसे मैं जा रहा हूं minus three, minus two, minus one और ऐसे जा रहा हूं तो कैसे चलेगा? तो सर अभी भी एपी सीधी चल रही है, आप देखो छोटा नंबर उससे बड़ा नंबर उससे बड़ा नंबर, लेकिन मान लो एपी चल रही है 4 3 2 1 0 माइनस वन, अब एपी जो हो रही है वो डिक्रीज हो रही है तो क्या करेंगे? तो इन दोनों कॉमन डिफरेंस इन दोनों को माइनस करके नहीं निकालेंगे, इन दोनों को माइनस करके आएगा माइनस वन। अब इस नंबर में हम ऐड करेंगे कॉमन डिफरेंस जो कि कितना है माइनस वन, तो आंसर आएगा 4 प्लस माइनस माइनस, तो आंसर आएगा 3। अब इस 3 में भी फिर ऐड करेंगे क्या कॉमन डिफरेंस जो कि आएगा 2, 2 में भी फिर क्या ऐड करेंगे कॉमन डिफरेंस, यानी इंटीजर को ऐड ही करना है, फिर उसके बाद जो भी हो रहा हो, है ना। चलिए तो इसमें आपको कॉमन डिफरेंस देखो देखने को मिलेगा।
पहले क्या दिया हुआ है 18 और ये दिया हुआ है 15, अ, होल वन अपॉइंट टू, यानी इन दोनों का जो कॉमन डिफरेंस होगा वो 3.5 समथिंग होगा माइनस का। करके देख लेते हैं। आप एक काम करो, अ, 15 होल वन अपॉइंट तो 15 टू थर्टी वन, तो thirty one by two minus eighteen करके देख लो, ठीक है, करके देख लो। तो यहां पर आएगा thirty one minus eighteen to जा एटीन मल्टीप्लाइड बाई टू, ठीक है, डिवाइडेड बाई टू। सबसे पहले, अ, इसको इन दोनों को माइनस करना है, तो हमने थर्टी वन बाई टू को माइनस कर दिया 18 से, तो मेरा जो आंसर आएगा वो नेगेटिव में आएगा। तो कितना आ गया बेटा जल्दी बताओ, एटीन माइनस एटीन टू जा थर्टी सिक्स, बिल्कुल सही सर, 36 आ गया अपॉन टू, तो ये कितना आ जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, अ, थर्टी वन माइनस वन तो ये आ जाएगा फाइव माइनस का माइनस फाइव बाई टू, अच्छा माइनस फाइव बाई टू सॉरी, है ना। तो माइनस फाइव बाई टू कितना आ गया जरा बताओ, three point five, two point five आ गया, माइनस का, माइनस का 2.5, ठीक है, है ना। अब इसमें, इसमें थर्टी वन बाई टू में ऐड कर दो माइनस टू पॉइंट फाइव, तो आपको 13 मिल जाएगा, तो आपको कॉमन डिफरेंस मिल गया। नहीं समझ में आया? एक बार देख लो, एक बार देख लो। कॉमन डिफरेंस क्या था, सेकंड टर्म और फर्स्ट टर्म को माइनस करना। फर्स्ट टर्म क्या है, a is equal to 18, ये ए वन है। ए टू कितना दिया हुआ है सर, ए टू दिया हुआ है फिफ्टीन टू जा थर्टी प्लस वन थर्टी वन, इसको मैंने मिक्स फ्रैक्शन से काय में कर, कर दिया, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कर दिया। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन वो फ्रैक्शन होता है जिसका न्यूमरेटर बड़ा होता है, डिनोमिनेटर छोटा होता है। प्रॉपर में डिनोमिनेटर बड़ा, न्यूमरेटर छोटा। अब इन दोनों को माइनस करेंगे, यानी हम ए टू माइनस ए वन निकालेंगे तभी तो हमको डी मिलेगा मेरे प्यारे बच्चों। तो मैंने कहा थर्टी वन बाई टू माइनस का एटीन, अब मैंने यहां डी निकाल लिया, तो डी की वैल्यू मेरा एलसीएम लेने से आई 2 और आ गया 31 और ये आ गया एटीन टू जा थर्टी सिक्स, तो ये कितना आएगा मेरे प्यारे बच्चों, 31 में से 36 जाएगा तो माइनस का 5 बचेगा, और माइनस का 5 नहीं, माइनस का पांच बटे दो। आप इसको फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आपको एनथ टर्म दे रखी है, ए एनथ, ए एनथ टर्म कितनी दे रखी है, माइनस का 47, और आपको एन निकालना है कि कितनी टर्म्स होंगी। आपको ए दिया हुआ है 18, आपको डी दिया हुआ माइनस का five upon two, and you can easily answer the question. How? Now you got all the points for the formula, that is A N is equal to A plus N minus one into D. A N कितना दिया हुआ है बच्चों, माइनस का 47, ए कितना दिया हुआ है 18, प्लस एन माइनस वन हमको निकालना है, माइनस का फाइव बाई टू हमारा क्या आया बेटा, कॉमन डिफरेंस, ठीक है। हाँ बढ़िया सर, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। अब क्या करें, इसको इधर लेके जाएं तो आ जाएगा माइनस का 47 माइनस का 18 इज इक्वल टू माइनस का फाइव अपॉइंट टू मल्टीप्लाई कर रहे हैं एन माइनस वन से, ठीक है। तो इन दोनों को पहले ऐड कर दो, तो ये हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों सात और आठ, सेवन और एट हो जाएगा फिफ्टीन, है ना, ये हो जाएगा फिफ्टीन, आठ दूनी सोलह, फिफ्टीन, और ये हो जाएगा four plus one, five plus one, six, ये हो गया माइनस का sixty five is equal to minus का five upon two into n minus one. तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव थर्टीन जा तेरह पंजे पैंसठ, ये हो जाएगा thirteen multiplied by two is equal to n minus one, यानी एन माइनस वन की वैल्यू आ गई तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है। तो एन बराबर twenty six plus one, n बराबर twenty seven, therefore the answer is twenty seven. So therefore how many terms are there in this AP? There are twenty seven terms in this AP. इस एपी के अंदर कितनी टर्म्स हैं? ट्वेंटी सेवन टर्म्स हैं। <coughs> समझ में आ गया कि नहीं आ गया? जल्दी बताइए। तो क्या सीखा हमने आज का ज्ञान? क्या सीखा हमने? सीखा कि किसी भी एपी को अगर मैं एपी बोलूंगा तो वो एपी क्या है? वो एपी एक सीरीज ऑफ नंबर है जो कि उन सीरीज के हर कंसेक्यूटिव नंबर का डिफरेंस, हर कंसेक्यूटिव नंबर्स का डिफरेंस जो है वो कॉमन है। यानी अगर मैंने कोई A one, A two, A three, A four, dash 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 मैंने एपी लिख दिए, तो ये टर्म और ये टर्म का डिफरेंस यानी A two minus A one का जो डिफरेंस होगा वो किसके बराबर होगा? A three minus A two के डिफरेंस के बराबर होगा, जिसको हम क्या बोलते हैं? डी। यानी इसीलिए इसका नाम क्या पड़ा? कॉमन डिफरेंस। तभी हम कहेंगे कि वो क्या है? एपी है। जैसे मैंने शायद एक क्वेश्चन किया था, मुझे याद है, वन का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर और सेवन का स्क्वायर, फिर था सेवेंटी थ्री। एक क्वेश्चन किया था मुझे याद है, तो वन का स्क्वायर हो गया वन और ये ट्वेंटी फाइव हो गया और ये फोर्टी नाइन हो गया और ये सेवेंटी थ्री हो गया। अब बताओ ये एपी है या नहीं? यानी वन ट्वेंटी फाइव, फोर्टी नाइन और सेवेंटी थ्री मेरे ख्याल से एपी है या नहीं, ये चेक करना था। क्वेश्चन कुछ इस फॉर्म में दिया हुआ था, वन का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर और सेवेंटी थ्री। देखकर तो नहीं लग रहा था कि एपी है, लेकिन जब इसको थोड़ा सा हमने समझा तो इन दोनों का कॉमन डिफरेंस कितना आया? चौबीस। इन दोनों कॉमन डिफरेंस भी चौबीस आया। इन दोनों कॉमन डिफरेंस सेवेंटी थ्री माइनस forty nine तो भी मेरे ख्याल से आएगा चौबीस। और ये कॉमन डिफरेंस अगर सेम हो जाता है तो ये पूरी जो सीरीज है इसी को मैं क्या कहता हूं? एपी। एंड इसी का एक जो मेन यूएसपी है समझने वाली वो यही है कि अगर सीरीज ऑफ नंबर के कॉमन डिफरेंस यानी दो कंसेक्यूटिव नंबर्स का डिफरेंस जो कि सेकंड वाला फर्स्ट से थर्ड वाला सेकंड से माइनस करेंगे, अगर वो सेम आता है then it is an AP. तो आज के लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।